अलो दोस्तों मेरे सैटर्डे सेंडेज आएंगे व्लोग में आपका फिर से स्वागत है तो चलिए कल को कुछ छोटो छोटो टुक्रों में देख लेते हैं कल थी 15 एप्रिल यानि की बेंगोली हैपी नुई येर तो हम लोग इसको बेंगोली में बोलते हैं शुभो नववशो तो हम सभी के ओर से आप लोगों को शुभो नववशो और जो की बेंगोली का पहला नुई येर था तो इस साल के सबसे पहले दिन पे हम लोग शुरू करते हैं बगवान जी की पुजा करके ये रहा मेरा पुजा घर और ये रहा हमारे बगवान जी और ये चल रही है मेरी पुजा तो देखते जाएए ये आगे-आगे सारा दिन में होता क्या-क्या है तो नहा दोके पुजा हतम करके और चाय बनाके हम लोग चल परे प्रेक्फस्ट बनाने की ओड़ और ये हाँ जी हाँ एकदम जही पकड़ें ये दूद उबाला जा रहा है जिससे हम लोग की पाएश बनेगी और ये आलू बन रहा है और जो छोले में ड़लेगी और ये ब ये हम लोग का शुबनाउवश्य था तो आज स्पेसल का भी कुछ स्पेशल बनने वाला सब इसोखी कुछ स्पेशल ellu इसलिए बना पूरी और चोले की सबजी और मुमिठ्ण के लिये पाएश तो चलिए करते हैं प्रेक्फस्ट और ये रहा हम्ION का ब्रेक्फस्ट जहां पे एड़ान के हिसाथ से है पपिता तो कल हम दोगों का शुभो नौबवर्श्व था तो इसलिए कुछ स्पेशल सा स्वीट बना रही थी मेरी सासुमा तो मुझे अभी तक नहीं आता है तो यह तो आप दोगों को देखके मालूम चली गया होगा क्या तला जा रहा है हाँ मालपुआ तो बेंगॉली नौबवर्श्व इस ओल अबाउट फूड्स हम लोगों की जो नेवर है वो है तमेड तो 14 अपरिल था तमेड नीवियर तो उन लोगों के तरफ से भी हम लोगों को बहुत कुछ मिला था तो इसलिए इन रिटर्ण हम लोग भी बोलने जा रह तो सब लोगों को शुभो नौबवर्श्व कहके हम लोग अभी चल परें दोपेर की खाना बनाने की ओर तो जी हाँ सही पक्रे मटन तो आपको तो पता ही होगा तो पूजा तो हम लोग सुभा करके ही शुरू किये है आज का दिन तो यह कल मैंने कुछ एक स्पेशल सा ट्राइ करने की कोशिश किया कि हर एक मसाले को पहले तल के प्राइ करके फिर उसको पेस्ट किया जाए और देखते हैं कि कैसा बनता है मक्ली तो यह आप लोगों को जो मैं दिखा रही थी वह तला हुआ मसाले का पेस्टी था और उसके बाद यह जो आलू फ्राइ हो रहा है इसको लेके अभी मटन बनेगा तो देखिए ओहो क्या कलर है तो यह देखिए हम लोगों का लंच बनके रेडी और यह परोसा जा रहा है लंच तो आज लंच में क पेशल तो भात डाल रोटी फल मटन और चाटनी तो दो पहले का खाना खाते शाम को हम लोग निकल परे काली मंदिर की ओर तो मैंने सुभा जैसे बोला ही था कि it's all about foods and पूजा तो पहले पूजा से जैसे दिन शुरू किये तो खतम भी वैसे ही करेंगे न तो चलिए चलते है हम लोगों के साथ बेंगलूरी काली मन देते हैं तो यह रहा हम लोगों का गारी अभी चरिए क्या मार्केटिंग स्ट्रेडिजी है देखिए जरा कस्टमर इज़की नेवर बर्गेंज तो मैं भी सोच रही हूँ मेरे चैनल के लिए कुछ ऐसा ही अच्छा सा दमदार टैग लाइन रग तो जाते वक्त बहुत जाम हुआ बहुत ही ट्राफिक मिला हम लोगों को रास्त में ट्राफिक पेस करते करते गाना सुनते सुनते हम लोग पहुचे काली मंदिग तो यह है बेंगलोरू काली फ्रस्त तो काली बारी में बहुच के वहां पे देखा कि भोग हो रहा है तो चलिए भोग का आनंद उठाते हैं और पुजा भी देखते हैं तो पुजा करके नवन करके हम लोग चल परें भोग रहन के ओर कितने सारे आये हैं यहां पर देखिए सब अलब ज्यादातर लोग ही यहां पर बेंगली नवोवर्श सेलिब्रेट करने के लिए तो चलिए लेते हैं भगवान का भोग तो कितना अच्छा लगता है ना जब आप मंदिर पर जाओ और वहां पर ऐसे ही अचानक से भोग मिल जाए तो फिर देखिए यहां पर क्या-क्या भोग में मिल रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हो फ्राइड राइस आलो गोबी की सबजी और उसके साथ डाल उसके साथ एक था चतनी और एक था पाइश और उसके साथ हम लोगों के बेंगॉली नववश्यो सेलिबरेट पूरा करने के लिए था रोजगुल्ला हम लोगों का रोशोगुल्ला तो चलिए घर चलते हैं तो भगवान का नाम लेके जो दिन शुरू किये थे हम लोगों ने तो आज वो दिन हतम होने को आया है तो अच्छे से बहुत कटा हम लोगों का पहला बोशा खाने के साथ और भगवान के नाम के साथ तो मिलते हैं अगले हफते फिर से तिल दिन ट बाइ बाइ और बाइ and please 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 subscribe my channel hit the like button and comment below